नमस्कार दोस्तों, आज का टॉपिक है सौरमंडल यानी solar system. हालांकि आपको सौरमंडल की जानकारी होगी, मगर आज के इस वीडियो में आप देखेंगे कि हर ग्रह सूर्य से कितना दूर है, हर ग्रह को सूर्य का एक चक्कर लगाने में कितना समय लगता है, और भी जानकारी आज इस वीडियो में हम देखेंगे, तो वीडियो को पूरा देखें। सौरमंडल में एक एक तारा है और आठ ग्रह है, जिसमें सूर्य एक तारा है और ग्रह बुध, शुक्र, पृथ्वी, मंगल, बृहस्पति, शनि, अरुण और वरुण है। अभी सूर्य और ग्रह के बारे में एक एक करके देखते हैं। सबसे पहले सूर्य के बारे में देखते हैं। सूर्य अथवा सूरज सौरमंडल के केंद्र में स्थित एक तारा जिसके चारों तरफ पृथ्वी और सौरमंडल के अन्य अवयव घूमते हैं। सूर्य हमारे सौरमंडल का सबसे बड़ा पिंड है और उसका व्यास लगभग तेरह लाख नब्बे हजार किलोमीटर है, जो पृथ्वी से लगभग एक सौ नौ गुना अधिक है। ऊर्जा का यह शक्तिशाली भंडार मुख्य रूप से हाइड्रोजन और हीलियम गैसों का एक विशाल गोला है। परमाणु विलय की प्रक्रिया द्वारा सूर्य अपने केंद्र में ऊर्जा पैदा करता है। सूर्य से निकली ऊर्जा का छोटा सा भाग ही पृथ्वी पर पहुंचता है, जिसमें से पंद्रह प्रतिशत अंतरिक्ष में परावर्तित हो जाता है, तीस प्रतिशत पानी को भाप बनाने में काम आता है और बहुत सी ऊर्जा पेड़ पौधे समुद्र सोख लेते हैं। इसकी मजबूत गुरुत्वाकर्षण शक्ति विभिन्न कक्षाओं में घूमते हुए पृथ्वी और अन्य ग्रहों को इसकी तरफ खींच कर रखती है। बुध ग्रह mercury. बुध सौरमंडल के आठ ग्रहों में सबसे छोटा और सूर्य से निकटतम है। ये सूर्य का एक परिक्रमण काल लगभग अट्ठासी दिनों में पूरा करता है। बुध ग्रह सूर्य से पाँच करोड़ उन्यासी लाख दस हजार किलोमीटर पर है। बुध ग्रह का कोई भी उपग्रह या चंद्रमा नहीं है। शुक्र ग्रह venus. venus यानी कि शुक्र ग्रह, यह सूर्य से दूसरा सबसे नजदीक का planet है। शुक्र ग्रह सौरमंडल यानी हमारे solar system का सबसे गर्म ग्रह है। शुक्र ग्रह सभी ग्रह से उल्टा घूमता है। इसका एक दिन इसकी एक साल से भी बड़ा होता है। इसे भोर का तारा और सांझ का तारा भी कहते हैं। शुक्र ग्रह को पृथ्वी की बहन कहते हैं। शुक्र ग्रह सूर्य से दस करोड़ बयासी लाख के एम पर है। शुक्र ग्रह को सूर्य का एक चक्कर लगाने में दो सौ चौबीस दशमलव सात दिन का समय लगता है। पृथ्वी earth. पृथ्वी सूर्य से तीसरा ग्रह और एकमात्र ग्रह है जहां जीवन उपस्थित है। पृथ्वी सूर्य से एक सौ उनचास छह सौ शून्य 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 किलोमीटर दूर पर है। सूर्य का प्रकाश पृथ्वी पर पहुंचने में आठ मिनट अठारह सेकंड का समय लेता है, जबकि चंद्रमा का प्रकाश एक मिनट पच्चीस सेकंड का समय लेता है।
पृथ्वी का केवल एक ही उपग्रह है चंद्रमा। पृथ्वी सूर्य की एक परिक्रमा करने में तीन सौ पैंसठ दिन पाँच घंटे अड़तालीस मिनट छियालीस सेकंड का समय लेती है। पृथ्वी को सूर्य की परिक्रमा करने में जो समय लगता है उसे सौर समय कहा जाता है। पृथ्वी 4 जुलाई को सूर्य से लगभग 15.21 करोड़ किलोमीटर की अधिक दूरी पर होती है। पृथ्वी और सूर्य की इस अवस्था को अपसौर कहा जाता है। पृथ्वी 3 जनवरी को सूर्य की 14.70 करोड़ किलोमीटर की निकट दूरी पर होती है। पृथ्वी और सूर्य की इस अवस्था को उपसौर कहा जाता है। मंगल मास। मंगल सौरमंडल में सूर्य से चौथा ग्रह है। पृथ्वी से इसकी आभा रक्तिम दिखती है, जिस वजह से इसे लाल ग्रह के नाम से भी जाना जाता है। सौरमंडल के ग्रह दो तरह के होते हैं, स्थलीय ग्रह जिनमें जमीन होती है और गैसीय ग्रह जिनमें अधिकतर गैस ही गैस है। पृथ्वी की तरह मंगल भी एक स्थलीय धरातल वाला ग्रह है। मंगल ग्रह सूर्य से दो सौ सत्ताईस नौ सौ शून्य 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 किलोमीटर दूर है। मंगल ग्रह के दो उपग्रह या चंद्रमा है जिनके नाम फोबोस और डेमोस है। बृहस्पति jupiter. बृहस्पति सूर्य से पांचवां और हमारे सौरमंडल का सबसे बड़ा ग्रह है। यह एक गैसीय ग्रह है। यह सूर्य का एक चक्कर 12 वर्ष में पूरा करता है। बृहस्पति ग्रह सूर्य से सात सौ अठहत्तर पाँच सौ शून्य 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 किलोमीटर की दूरी पर है। बृहस्पति के उन्यासी प्राकृतिक उपग्रह या चंद्रमा है। शनि Saturn. शनि सूर्य से छठवां ग्रह है तथा बृहस्पति के बाद सौरमंडल का सबसे बड़ा ग्रह है। शनि के कम से कम बासठ चंद्रमा हैं। सबसे बड़ा चंद्रमा टाइटन है। शनि के दूसरे सबसे बड़े चंद्रमा रिया है। शनि और सूर्य के बीच की औसत दूरी एक दशमलव चार अरब किलोमीटर से अधिक है। यह सूर्य का एक चक्कर लगाने में लगभग उनतीस एक बटा दो वर्ष का समय लेता है। अरुण uranus. अरुण या uranus हमारे सौर मंडल में सूर्य से सातवां ग्रह है। हमारे सौर मंडल में चार ग्रहों को गैस दानव कहा जाता है क्योंकि इनमें मिट्टी पत्थर की बजाय अधिकतर गैस है और इनका आकार बहुत ही विशाल है। अरुण इनमें से एक है। बाकी तीन बृहस्पति, शनि और वरुण neptune हैं। uranus प्रत्येक चौरासी पृथ्वी वर्षों में सूर्य का एक चक्कर लगाता है। इसकी सूर्य से औसत दूरी लगभग तीन अरब किलोमीटर है। uranus के 27 ज्ञात प्राकृतिक उपग्रह है। uranus के पांच मुख्य उपग्रह है मिरांडा, एरियल, अम्ब्रियल, टाइटेनिया और ओबेरॉन है। वरुण neptune. वरुण या neptune हमारे सौर मंडल में सूर्य से आठवां ग्रह है। वरुण पृथ्वी के मुकाबले में सूरज से लगभग 30 गुना अधिक दूर है। वरुण को सूरज की एक पूरी परिक्रमा करने में एक सौ चौंसठ दशमलव सात नौ वर्ष लगते हैं। वरुण के तेरह ज्ञात प्राकृतिक उपग्रह हैं। इनमें से ट्राइटन बाकी सबसे बहुत बड़ा है।